हाय फ्रेंड्स तो देखिए ये बेडशीट का डिज़ाइन कितना प्यारा बन के आया है और बनाने में बहुत आसान भी है, झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो प्लीज़ देखिए, आप ट्राई ज़रूर करिएगा। तो अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Aayat vlog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए हमने यहाँ पीसेज को कट कर लिया है। तो देखिए इसका मेज़रमेंट ले ले रहे हैं, चार चार पीस लंबाई है, चार पीस चौड़ाई वाइट वाले की, रेड वाले की चार पीस सॉरी चार इंच लंबाई, चार इंच चौड़ाई और छोटे वाले की चार इंच लम, ढाई इंच लंबाई, ढाई इंच चौड़ाई और फिर नीले वाले की, ब्लू वाले की ढाई इंच लंबाई, ढाई इंच चौड़ाई, इसकी भी ढाई इंच लंबाई, ढाई इंच चौड़ाई, सबकी मेजरमेंट हो गए हैं। अब इसको हम बीच से फोल्ड करेंगे और खूब अच्छी तरीके से पकड़ के खूब बीच से काट लेंगे इसको कैंची से। तो देखिए कि कोने को, कोने से कोने तक मिला के इसको हम कैंची से काट लेंगे। वाइट वाला काट लिए, उसके बाद इसी तरीके से हम रेड वाला भी काटेंगे। तो रेड वाला भी काट, रेड रेड वाला काट के फिर इसके बाद में हम पीसेज को जोड़ेंगे। तो जब तक हम काट रहे हैं तब तक आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़। तो चलिए हम रेड वाला भी काट लिए, अब हम पीसेज को जोड़ते हैं। एक रेड लेंगे और एक वाइट वाला, ये ट्रायंगल शेप में कटा हुआ है, इसी को पहले जोड़ेंगे। तो इसको हम दोनों जोड़ लिए, पहले एक एक रेड और एक वाइट। तो जोड़ते जाएंगे इसको। तो देखिए आराम आराम से जोड़ना है, कोई जल्दी नहीं, एक बराबर से इसको आराम आराम से सिलाई करना है इस पर। तो फ्रेंड्स देखिए हम इसको सिल चुके हैं। इसी प्रोसेस में दूसरा सिलेंगे। इस, इसी तरीके से चार हुआ, दो उसका दो उसका मिला के चार हुआ है। तो चारों को हम इसी तरीके से जॉइंट करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हम जॉइंट कर चुके हैं। देखिए चारों जॉइंट हो गया है। उसके बाद फ्रेंड्स हम इसको कटिंग कर लेंगे। जो कपड़ा मेरा छोटा बड़ा इधर उधर हुआ है उसको भी कट करके निकाल लेंगे। तो पीसेस को हम इधर से देखिए कोने पे बढ़ा हुआ था, तो कपड़ा मैंने जो बढ़ा हुआ कपड़ा था उसको काट लिया है खूब अच्छे तरीके से। उसके बाद हम ये छोटा वाला जो ढाई ढाई पीसेस ढाई ढाई इंच वाला पीसेस था उसको भी हम एक रेड एक वाइट एक रेड एक वाइट जो ज्वाइन करेंगे। तो आराम आराम से सिलाई करिएगा, बहुत ज़्यादा सिलाई तेज़ी से ना करिएगा, नहीं कपड़ा इधर उधर हो जाएगा तो डिज़ाइन अच्छा से नहीं बैठेगा, बन नहीं पाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए हम इसको भी ज्वाइन कर लिए। अब इसको हम मिलाएंगे।
तो ये बनाने में बहुत इजीली है, बहुत अच्छा, बहुत देखने में बहुत खूबसूरत भी लगता है। तो आप जब तक हम बना रहे हैं तब तक आप प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हम सबको ज्वाइन कर लिया है, एक एक पीस को जो है उसको ज्वाइन कर लिए। अब इसको हम इसको दिखाएंगे कि किस तरीके से इसको बिठाना है। पहले नीले ब्लू वाले को रखना है, उसके बाद इसको यहाँ से यहाँ तक मिलाना है। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे मिलाया जाएगा। पहले मिला लें, उसके बाद आप सिलाई कर उठा उठा के एक एक पीस को सिलाई करना। तो देखिए फ्रेंड्स, बनने अभी अभी से अच्छा लग रहा है तो आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा। इसका baby bed sheet, cushion cover, door mat, floor mat, कुछ भी आप बनाना चाहो तो आप बड़े आराम से इसको बना लीजिएगा। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, हम इसको अब उठा के एक एक पीस को सिलाई जॉइंट करते जाएंगे और आपको दिखाते जाएंगे। तो देखिए इसको भी हम जॉइंट कर दिए, ये पीसेस जॉइंट हो गया है। देखिए देखिए कितना प्यारा लग रहा है। अब दूसरा पीस उठाएंगे, उसको भी ज्वाइन करेंगे। उसके बाद हम दूसरी वाली लाइन ज्वाइन करेंगे। आराम आराम से सिलाई करिएगा और जो एक्स्ट्रा कपड़ा बढ़ा हुआ है उसको कैंची से कट करके निकाल दीजिए। तो देखिए मेरा इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा आ गया था बढ़ के, तो इसको हम कैंची से निकाल देंगे। उसके बाद फिर हम इसको दूसरी वाली लाइन जो है उसको ज्वाइन कर लेंगे आराम आराम से। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से ज्वाइंट हो गया है। और अगर जो आपको मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और वीडियो में सब ज्वाइंट हो चुके हैं। तो देखिए देखिए इसका, तो आप आप भी इसको बनाइएगा। सिंगल बेड, डबल बेड, जो भी आपका दिल करे, जो भी आज बनाएंगे अच्छा लगेगा। इसके साथ कुशन कवर, पीलो कवर साथ में ज़रूर बनाइएगा और बहुत बनने के बाद बहुत खूबसूरत लगेगा। तो आपका जो भी दिल करे वो कलर लगाइए और बनाइएगा इसको। तो प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर हम अगले वीडियो में तो देखिए कंप्लीट हो गया है सिलाई करके। अब इसमें हम सिलाई करने को अभी थोड़ा सा बाकी है, इसको भी हम चारों तरफ से जॉइंट कर लेंगे। जॉइंट करने के बाद इसको हम अब पूरा अभी दिखाते हैं किस तरीके से जॉइंट होगा। तो देखिए जॉइंट हो चुका है। तो देखिए इस तरीके से हम सिलाई किए हैं। सिलाई अब अच्छे तरीके से हो गया है। अब इसको सिर्फ बैठाना है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसका भी हम एक्स्ट्रा कपड़ा भी कटिंग करके निकाल दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए अब इसको हम इसमें ज्वाइन कर दे रहे हैं। ज्वाइन करके इसकी सिलाई कंप्लीट हो गई है इसकी सिलाई बनने के बाद। तो फ़िलहाल देखिए अभी हम इसका फाइनल लुक दिखाते हैं प्रेस करने के बाद। तो देखिए फ्रेंड्स इसका फाइनल लुक देखिए इस तरीके से इसका फाइनल लुक आया है। तो आप भी एक्स्ट्रा कपड़ा जो इसमें बढ़ा है इसको कट करके निकाल दीजिएगा चारों तरफ से। उसके बाद इसको आप चाहे baby bedsheet, pillow cover, cushion cover, door mat, floor mat, कुछ भी आपको बनाना हो इसमें से आप बना सकते हैं। और आप प्लीज़ आप मेरे वीडियो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आप। और तो चलते हैं हम अगले वीडियो में आपके साथ मिलते हैं। ओके, धन्यवाद।